नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। करीब 8 महीने से जिस चीज़ को लेकर के पूरा देश इंतज़ार में था कि आखिर कोरोना की दवाई कब आएगी, कोरोना का वैक्सीन कब देश को मिलेगा, सभी लोग यही देखने को बैठे थे, इंतज़ार कर रहे थे। सभी की ज़ुबान पे एक ही चीज़ थी कि आखिर कोरोना की वैक्सीन कब अपने देश में आ जाएगी। अब जाकर के करीब 8 महीने के बाद कोरोना का वैक्सीन देश को मिल चुका है। देश के वैज्ञानिकों, देश के डॉक्टर ने कोरोना की वैक्सीन खोज चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज जाकर के देश को कोरोना वैक्सीन समर्पित कर दिया है। प्रधानमंत्री ने इस कोरोना वैक्सीन का शुभारंभ किया है। इस वक्त Delhi AIIMS के अंदर मौजूद हैं, जहां पे अंदर ट्रायल चल रहा है और कोरोना वैक्सीन को लेकर के यहाँ के जो डायरेक्टर हैं, जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो अंदर बैठे हैं। और जो पहली बार में कोरोना वॉरियर्स के रूप में जो स्वास्थ्यकर्मी हैं, देश भर के करीब 3 करोड़ स्वास्थ्यकर्मियों को वैक्सीन लगाया जाएगा और उसके बाद फिर जाकर के जो स्वास्थ्यकर्मी के जितने दूसरे लोग थे जो कोरोना वायरस के रूप में करीब पूरे लॉकडाउन, पूरे कोरोना समय में देश के लिए सड़क पे रहे, घर परिवार छोड़ करके, उनको लगाया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि मीडिया की जमावड़ा है, क्योंकि सबकी निगाहें इस ऊपर टिकी हुई है कि आखिर क्या वैक्सीन सफल होगी। अगर सफल होती है तो भारत के लिए बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि अभी तक तमाम जो बड़े-बड़े देश हैं वहाँ भी वैक्सीन नहीं खोजी गई है और भारत जाकर के आज इस पड़ाव पे पहुँच चुका है जहाँ कोरोना की वैक्सीन खोजी जा चुकी है और टीकाकरण का भी शुभारंभ हो चुका है। और इस दुनिया का सबसे बड़ा ये कह सकते हैं अभियान है, टीकाकरण का अभियान है, जहां पे फर्स्ट फेज में ही करीब 3 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाया जाएगा। अब देखने वाली बात यह है कि क्या इस वैक्सीन अमल हो जाएगी और इस वैक्सीन का जो कह सकते हैं बेनिफिट्स है और जो लोगों की मेहनत है, जो इस देश की कह सकते हैं एक तरह से जो कि 8 महीने से जिसमें लगे हुए थे, क्या अब जा कर के इस देश को वैक्सीन मिल गई है। Delhi से सौरभ राज, LiveCities.
Rahul 3 number.